मेरे साथ बोलिए, sales टेररिस्ट। अगर आप sales टेररिस्ट बन जाओ तो आदमी से उसका घर बिकवा के पैसा ला सकते हो। लेकिन हम ऐसे sales टेररिस्ट है नहीं, न हम आपको बनाएँगे। बट आप में से कई लोगों ने देखा होगा ऐसे sales टेररिस्ट है मार्केट में। आप में से हर आदमी किसी न किसी ऐसे आदमी के थ्रू ठगाया होगा जिसको कोई फर्क नहीं पड़ता आपके पास कहाँ से लेके आए आप पैसा, लेकिन उसको एक ही चीज से फर्क पड़ता है कि आप उसको कैसे भी लाके पैसा दें। इनफैक्ट आप ही के परिवारों में कोई ना कोई ऐसा sales टेररिस्ट है जो आपको इमोशनल ब्लैकमेल, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने उस पर इतने सालों में कितने एहसान कर दिए, आपने उनके लिए क्या क्या कर दिया, उनको तो अभी भी यही फर्क पड़ता है कि तुम्हारे पास अभी भी जो है ना वो मेरे पास आ जाए। तो मेरे साथ बोलिए, दुनिया का सबसे ब्यूटीफुल हथियार sales. चाहे जितना पैसा देता है आपकी मर्जी के हिसाब से, आपकी चाहत के हिसाब से, आप जो चाहे। आज आप एम कर लो कि 10 साल में आपको रोल्स रॉयस चाहिए, आ जाएगी, 100% आ जाएगी, कोई नहीं रोक सकता। आप आज तय कर लो कि आपको 10 साल के अंदर you know Ambani जैसा बंगला बनाना 15,000 करोड़ का, तय कर लो आप 10 से 15 साल में आ जाएगा, बशर्ते कि आपने sales के हथियार को यूज किया तो। और बस आपको चूज करना है उसके बाद प्रोडक्ट की कौन सा प्रोडक्ट बेचें कि उतना पैसा हमें वो दे दे। हर्षद मेहता ने तय कर लिया था कि मुझे तो लोगों को दिमाग लगा के चेंज करवाना है कि शेयर मार्केट में ऐसे खेलना है, ऐसे खेलना है, और लोग करेंगे और मेरे पास पैसा आएगा, और उसके पास आया था। You know Dhirubhai Ambani ने भी यही किया। धीरू भाई अंबानी ने जिस बस उसने फर्क यही था कि आप और मैं इंडिविजुअल को क्लोज कर रहे हैं, वो गवर्नमेंट को क्लोज कर रहा था, फर्क इतना ही है। जितना पैसा चाहिए उसके हिसाब से आपको टारगेट ऑडियंस पकड़ना पड़ेगा। आपका टारगेट ऑडियंस कौन है? आपका टारगेट ऑडियंस गवर्नमेंट है, आपका टारगेट ऑडियंस कोई इंडिविजुअल है, आपका टारगेट ऑडियंस कोई और है, क्या है आपका टारगेट ऑडियंस? तो सबसे पहली चीज समझिए, आपको यही क्लियर होना चाहिए कि वाई sales. अभी sales क्यों सीखना है उसके 50 रीजन दीजिए मेरे को, स्ट्रॉन्ग वाले। मेरे को ये रीजन मत दीजिए कि मेरी अभी लोन से छुटकारा पाना है, ये रीजन नहीं हो सकता, ठीक है। अगर लोन से छुटकारा पाने के लिए आपको sales करना होता तो कर चुके होते अभी तक, ठीक है। मेरे को ये रीजन भी मत दीजिए मुझे रिच होना है इसलिए sales करना है। अगर आपको रिच सच में होना होता तो आप कर चुके होते। I mean you all hate sales, nobody love selling, correct और नॉट? अगर sales से आपको प्यार होता तो निकल चुके होते sales करने के लिए। मुझे प्यार नहीं था 2019 तक sales से। आपको लग रहा है मैं तो sales के प्रोफेशन में हूं तो मेरे को sales से प्यार है, नहीं है आपको sales से प्यार। sales से प्यार होता तो आपको एक दिन भी पैसे की प्रॉब्लम नहीं होती। पीपल हेट सेलिंग, पता है क्यों? क्यों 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 बताइए भाई। मैं salesman हूं, सुनिए, मैं salesman हूं, है की तरफ आ रहा है। अब मेरे को देख देख के आपके मन में क्या क्या ख्याल आ रहे होंगे? चिपकाएगा और और
दिमाग खाने के लिए आएगा।
दिमाग खाएगा और है टोपी पहनाएगा और पैसे ऐंठेगा और टाइम खराब करेगा और लूटेगा और पकाएगा और मैं आ रहा हूं सर आपके पास। हैं? अभी आप क्या सोचोगे मेरे बारे में? मेरा दूसरा काम आ रहा है, मैं जा रहा हूं, इससे इससे छुटकारा बनाओ, मैं आ रहा हूं आपके पास, क्या सोचोगे आप? अरे ये बार बार क्यों दिखता है यार, ये टाइम खराब करेगा यार, इससे मिलना ही नहीं है, साले का बात ही नहीं सुनूंगा, जल्दी से इसको भगा देंगे। तो आपके पास ये चैलेंज चल रहा है, इसका मतलब है जब आप sales करने जा रहे हो, when you are selling you are thinking the same, आपके back of the mind same ही चीज चल रही है। भाई मैं सेल करने इसको कैसे जाऊं, ये तो सोचेगा मैं टोपी पहना रहा हूं, मैं कैसे पैसा मांगूं, ये मेरे बारे में पता नहीं क्या सोचेगा, ये मेरे को उल्टा समझेगा, ये मेरे को उल्लू समझेगा, ये मेरे को भगाने की सोचेगा, ये मेरे को सुनना नहीं चाहेगा, ये मेरे को पैसा देगा नहीं, ये मेरे बारे में गलत सोच रहा है, ओ my God, और मैं यार इससे, ये इसने भी नहीं लिया तो मेरा घर कैसे चलेगा, ओ हो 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 हो, मेरा पंद्रह लाख इससे नहीं लिया तो गाड़ी कैसे आएगी अगली वाली, ओ लेकिन जाना तो चाहिए, लेकिन ये मेरे बारे में गलत सोच रहा है, ये मेरे बारे में गलत सोच रहा है, ये मेरे बारे में गलत सोच रहा है, ये तो मेरे बारे में सोच रहा है मैं टोपी पहनाऊंगा। अच्छा सुनो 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 भाई साहब, अरे यार अब ये क्या गलत सोच रहा है, अच्छा सुनो भाई साहब मेरा प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, ये है वो है, लेकिन बैक ऑफ द माइंड चल रहा है यार ये मेरे से क्यों खरीदेगा, ये मुझे मना करेगा, ये मुझे रिजेक्ट करेगा, ये ये मेरे बारे में अच्छा नहीं सोच रहा है, he is not thinking good about me. कहाँ चल रहा है ये सारा प्रोग्राम? ये सारा प्रोग्राम चल रहा है आपके सबकॉन्शियस में। ये एक महल है और महल के यहां पे एक छोटा चौकीदार बैठा हुआ है और इस महल के अंदर एक बहुत ही पावरफुल ओनर भी बैठा हुआ है, बहुत जबरदस्त पावरफुल है। अब क्या होता है कि बाहर की कोई घटना होती है, बाहर आपको सेल करना है, आपके पास बाहर आती है मनी प्रॉब्लम, आपके पास बाहर से आता है एक रिच बनने का थॉट, रिच बनने का थॉट। जैसे ही रिच बनने का थॉट आता है वो इस पावरफुल चौकीदार के पास जाता है। चौकीदार कहता है बिल्कुल आपकी बात से कन्विंस हूं, रिच होना चाहिए, पैसा आना चाहिए। ये बाहर से विचार आता है रिच बनना है, रिच बनना है, रिच बनना है। चौकीदार कहता है बिल्कुल रिच बनना है, हंड्रेड एंड वन परसेंट। बाहर पावरफुल ओनर सोया हुआ है। ये पावरफुल ओनर तक पहुंचने के लिए यहां एक लेयर, यहां दूसरी लेयर, यहां तीसरी लेयर, यहां चौथी लेयर और यहां पांचवी लेयर के बाद छठी लेयर में ये पावरफुल आदमी सोया हुआ है। ये चौकीदार अंदर खबर भेजता है भाई रिच बनना है। पहली लेयर कहती है भाई आई डोंट वांट टू, आलस है मेरी जिंदगी में, चल रही है ना जिंदगी, सांस ले रहे हैं ना, कहां दिक्कत है। ये पावरफुल ओनर तक सूचना पहुंच गई अगर तो रिच बन जाओगे, लेकिन ये पावरफुल ओनर जो है ना, ये इस तक सूचना भी नहीं पहुंच रही है।
कहीं से इस लेयर को आपने बाईपास कर लिया तो दूसरी लेयर तक पहुंचोगे। दूसरी लेयर कहेगी, रिच बनना है। अरे भाई, टीवी में सीरियल बहुत अच्छे अच्छे आते हैं, रिच बनने के लिए वो सब छोड़ना पड़ता है। You know मान लीजिए कैसे न कैसे थर्ड लेयर तक सूचना पहुँच गई। थर्ड लेयर कहती है, एक दिन है ना, शमशान घाट में बचपन से आज तक देखे दस पंद्रह मुर्दे, साले साथ लेके गए पैसा कोई भी, नहीं लेके गए ना तो तू भी लेके नहीं जाएगा, इसलिए कोई ज़रूरत नहीं तेरे को पैसे की। अंदर एक और बैठा है, वो कहता है कि भैया त्याग ही सच्चा सुख है, ये पैसे वैसे सब मोहमाया है, क्यों कमा रहे हो, किसने कमाने को बोला है? इस लेयर को भी पार कर गए तो अंदर एक और लेयर बैठी है जो कहती है तुझे तो ये नहीं आता, तुझे तो वो नहीं आता, तुझे तो ऐसा नहीं पता, तुझे तो वैसा नहीं पता, तू तो ऐसा है, तूने तो इतने सालों से नहीं कमाया, तू अचानक से कैसे कमा लेगा, तेरे पास है ही नहीं। वो पावरफुल ओनर तक कभी सूचना पहुँचती ही नहीं है। और फिर भी इतने सारे ब्लॉकेजेस के बाद अगर पावरफुल ओनर तक कभी सूचना पहुँच गई कि sales करो, तो पावरफुल ओनर के पास भी अपना अपना दिमाग है। वो कहता है sales मतलब रिजेक्शन, sales मतलब बेइज्जती, sales मतलब नालायकी, sales मतलब बेशर्मी। उसकी खुद के भी विचार है या उसके विचार तक पहुँचने से पहले एक और लेयर हो सकती है जहाँ sales के बारे में भयंकर गार्बेज पड़े हैं। तो you do not like selling, you hate selling, you hate selling. आपके मन का दरवाजा, मैं I I use to hate selling. आज भी मैं सेल तभी करता हूँ जब मुझे लगता है कि अब थोड़ा बैंक बैलेंस कम हो रहा है। True, this is the fact of life. मतलब हम में से किसी को sales पसंद नहीं है और हम बनना चाहते हैं बहुत रिच।